तो दोस्तों इस वीडियो पे हम लोग बात करेंगे East West Africa T twenty cup qualifier का जो मैच है। ये दोस्तों मैच होने वाला है गाम्बिया वर्सेस घाना के बीच में और काफ़ी इंटरेस्टिंग मैच है, ठीक है। एक तो यहाँ पे टॉस नहीं हो रहा है और ये हमारे लिए ना कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो भी प्लेइंग इलेवन हम करें उसको मतलब कंफर्म होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो देखिए पूरा, कौन-कौन सा प्लेयर है जो इस मैच के लिए खेल सकते हैं और क्या मतलब हमारी टीम होना चाहिए विदाउट टॉस, वो देखते हैं। सो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अच्छी विनिंग हो रहा है और पूरा वीडियो देखिएगा। पहले हमें देखना है कि प्रेडिक्शन क्या है। सो दोस्तों आज घाना का जो टीम है ना काफ़ी स्ट्रांग नजर आ रहा है और घाना ये मैच विन करने वाले। कॉम्बिनेशन जो है सेवन फोर का होना चाहिए, बेस्ट कॉम्बिनेशन सेवन फोर का ही हो रहा है। अगर हम घाना पहले बैटिंग करते हैं तो 140 टू 160 मतलब लगभग 150 स्कोर देखते देखते हुए मिल सकता है। बाकी अगर गाम्बिया पहले बैटिंग करे तो 60 70 80 इनमें से कुछ एक स्कोर होगा, ज़्यादा स्कोर नहीं हो पाएगा क्योंकि घाना का बॉलिंग बहुत स्ट्रांग है। और अगर हम गाम्बिया की बात करें तो उनकी बॉलर ठीक है बट बैट्समैन बिल्कुल ही सही नहीं है। सो दोस्तों चलिए देखते हैं, अगर हम पहले गाम्बिया का देख लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे गाम्बिया का जो एक मैच रहा है रवांडा के साथ और घाना का भी एक मैच हुआ है रवांडा के साथ, दोनों टीम सेम ओपोनेंट के साथ खेले। यहाँ पे दोस्तों अगर हम गाम्बिया की देखें तो ये उनका बैटिंग ऑर्डर थे, जहाँ पे दोस्तों मोहम्मद मंगा ये थोड़ा सा अच्छे बैट्समैन तो है बट इस मैच पे नहीं चले। उनके अलावा कोई भी अच्छे प्लेयर नहीं है इस टीम पे सिवाय फ्रैंक काम्बल जो कि 23 स्कोर किया है, उनके अलावा किसी ने अच्छे स्कोर नहीं कर पाया। लेकिन मजे की बात क्या है कि इनका जो बॉलर्स है उन्होंने काफ़ी अच्छी बॉलिंग करी। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो टेक जो कि 4 ओवर पे 3 विकेट्स लिया है, नीरू 2 ओवर पे कोई विकेट्स इनको मिली नहीं है, मूसा 4 ओवर पे 2 विकेट्स मिली है और दोस्तों मोडू जो कि इनके लिए ओपनिंग करी थी 2 ओवर पे इनको विकेटलेस रहा है। सो ये 4 बॉलर है, इनके साथ पांचवा बॉलर कौन होंगे? पांचवा होंगे दोस्तों यहाँ पे तांबा है, ये इनके लिए पांच पांचवा बॉलिंग कर सकते हैं। इन, इनके अलावा दोस्तों यहाँ पे एंड्रू जार्जू ये एक बॉलर है। तो चलिए हम डिटेल में देखते हैं। यहाँ पे अगर हम फुल स्टैट्स देखते हैं, जहाँ पे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप, पहले से अगर आपने हमारे फर्स्ट वीडियो देखा होगा तो ये पांचों प्लेयर को हमने मार्क किया था और ये पांच के अलावा किसी और से कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है कि वो अच्छे परफॉर्मेंस करे। मोहम्मद बांगे अच्छे बैट्समैन है, 7 मैच पे 128 सब रीजनल अफ्रीकन ट्रॉफी में बनाए हैं। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं कि सिर्फ बैट्समैन के तौर पे आप नहीं ले सकते हो क्योंकि ओपोनेंट के पास काफ़ी स्ट्रांग बॉलिंग लाइनअप है। सो मांगा को आप ट्राई कर सकते हो फॉर ग्रैंड लीग, सिंगल के लिए बिल्कुल नहीं है। उनके अलावा दोस्तों ये जो 5 ऑप्शन है, ये 5 का परफॉर्मेंस आप देख लो। स्माइल तंबा सात में सात मैच 96 स्कोर किया है, 3 विकेट्स मिला है। मोडू 6 मैच पे 16 ओवर 3 विकेट्स मिली है, मतलब ये हार मैच पे बॉलिंग करने वाले प्लेयर है। कॉन्टेक 7 मैच पे 19 ओवर 9 विकेट्स लिया है, सबसे अच्छे है अनीरू कॉन्टेक। मूसा 7 मैच पे 14 ओवर 3 विकेट्स, ये मतलब सीरीज स्टार्ट होने से पहले के स्टैट्स है, ठीक है। उनके अलावा एक और बॉलर है वो है आंद्रे जारू जार्जू जो कि छह मैच पे तेरह ओवर एक विकेट्स मिली है। हालांकि विकेट्स इनको मिली नहीं है बट बॉलिंग ये पूरा कर सकते हैं। सो, ये पॉसिबिलिटीज है इस मैच पे। ये जो कुछ प्लेयर है उनको ही आपको पिक करना है। उनके अलावा पीटर जो कि पाँच में से पंद्रह, फ्रैंक पाँच मैच थर्टी सिक्स स्कोर किया है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो मुस्ताफा सात में से चौबीस रन बनाए, पार्ट टाइम बॉलिंग करने की एबिलिटी है, एक विकेट्स इनको भी मिला था। दोस्तों अगर हम बात करें घाना की तो घाना की टीम काफ़ी स्ट्रांग है। हालांकि रवांडा के साथ इनकी भी हालत बहुत ही खराब था, बैटिंग में कोई भी अच्छी स्कोर कर नहीं पाए हैं, लेकिन फिर भी मैं कहना चाहूंगा Ghana one of the best figure होगा इसमें। रेक्सफोर्ड बकोम के साथ रिचमंड जो कि ओपनिंग करी है, हालांकि नॉर्मली इनके लिए रिचमंड ओपनिंग नहीं करते, इनके लिए ओपनिंग करते हैं दोस्तों सैमसन अवाई जो कि इनकी कैप्टन है। रेक्सफोर्ड के साथ वो ओपनिंग करते हैं, बट इस मैच पे रिचमंड ने, ने ओपनिंग करी है फर्स्ट मैच पे। उनके अलावा दोस्तों ओवेद हर्वे इस टीम की सबसे ग्रेट प्लेयर जो कि एक रन स्कोर किया है, बॉलिंग इन्होंने करी नहीं थी फर्स्ट मैच पे। कैल्विन पंद्रह स्कोर किया है जो कि सेकंड हाईएस्ट था। एलेक्स जो कि ट्वेंटी वन स्कोर किया है। सो बैटिंग से आपको नहीं देखना है, देखना क्या है कि कौन कौन सा प्लेयर है जो बॉलिंग कर सकते हैं। रक्सफोर्ड ने तीन ओवर एक विकेट्स, डैनियल चार ओवर पे दो विकेट्स, गॉडफ्रेड तीन ओवर पे दो एक विकेट्स, कॉफी चार ओवर पे दो विकेट्स। इनके अलावा कौन बॉलिंग कर सकते हैं? एक तो है रिचमंड बलेरी जिन्होंने घाना गंबिया के अगेंस्ट पांच विकेट्स लिया है लास्ट मैच पे। ओवेद हार्वे जिन्होंने 113 रन की इनिंग्स बनाया है लास्ट मैच पे 2022 में, ठीक है। सो ये दोनों इस मैच के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, इनको आप नहीं छोड़िएगा। चलेंगे दोस्तों हम देखेंगे नेक्स्ट पेज में, जहां पे आप देख सकते हो ये प्लेइंग इलेवन के साथ उन्होंने लास्ट मैच खेले। इनके अलावा कौन कौन सा प्लेयर है जो जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। सो रेक्सफोर्ड, रिचमंड, ओवेद ये सारे स्टार पिक है, इनको आप नहीं छोड़ सकते हो। कैल्विन को आप छोड़ सकते हो, ओनली बैटिंग करते हैं। सैमसन जो है अभी करंट टाइम पे बॉलिंग नहीं कर रहे, हालांकि प्रीवियस टाइम पे अगर देखा जाए ऑल टाइम परफॉर्मेंस देख लो, थर्टी मैच पे फोर फोर्टी टू स्कोर, उन्नीस विकेट्स इन्होंने लिया है। पहले ये बॉलिंग करते थे टीम के लिए, बट करंट टाइम पे वेस्ट अफ्रीका ट्रॉफी ने इन्होंने दस में से नाइन ओवर, जबकि फोर्टी ओवर बॉलिंग करना चाहिए था, उनमें से नाइन ओवर बॉलिंग करी है। सो पार्ट टाइम बॉलिंग करने की एबिलिटी है, बट ओपोनेंट उतनी स्ट्रांग है नहीं, तो जरूरत नहीं पड़ेगा I think. Daniel जो है दस में से ट्वेंटी ओवर बॉलिंग करते हुए पांच विकेट्स, परफॉर्मेंस तो अच्छा नहीं है, लेकिन इन्होंने रवांडे के साथ दो विकेट्स लिए। जोसेफ विकेट कीपर है, इनको मैंने मार्क कर दिया गलती से, एक्चुअली कॉफी बगबेना को मार्क करना था। सो जो भी है यहाँ पे जोसेफ विकेट कीपर है, इनका सिलेक्शन जो भी रहे आप ले सकते हो, नहीं भी ले सकते हो, क्योंकि ओपोनेंट का भी आपको देखना है। बाकी आपको जो बॉलर है ना वो आपको जरूर लेना है। सो ये तीन टॉप ऑर्डर का बॉलर है, उनके साथ डैनियल, गॉडफ्रेड एंड कॉफी, इन इन सारे प्लेयर को आपको जरूर पिक करना है।
इनके अलावा दोस्तों घाना की टीम में कुछ और पिक भी है, जैसे कि पॉल है, अमलुक सिंह, देवेंद्र सिंह, जेम्स जेम्स जो कि इनके लिए ओपनिंग करते हैं। बट करंट टाइम पे वेस्ट अफ्रीका ट्रॉफी जहां पे 10 मैच खेला गया था, उनमें से सिर्फ 5 ही मैच इन्होंने खेला है। सो हो सकता है इंजरी हो, इस वजह से उनको चांस नहीं मिल रहा है और आपको टीम पे नहीं रखना चाहिए क्योंकि टॉस नहीं होने वाला है। सो विदाउट टॉस जेम्स को पिक करना थोड़ा सा गलत हो सकता है। उनके अलावा दोस्तों यहाँ पे दो अच्छे बॉलर भी है, Syed Akil nine match twenty four run eight wickets, काफ़ी अच्छी फिगर है इनकी। और यहाँ पे मिचेल अवोग है जो कि 10 मैच पे 30 ओवर बॉलिंग करते हुए 9 विकेट्स। सो ये दो प्लेयर को आप ले तो सकते थे बट अभी नहीं ले सकते हो क्योंकि टॉस नहीं हो रहा है और यहाँ पे पहले मैच इन्होंने इन दोनों प्लेयर ने नहीं खेला है। एक चीज़ और है, ये दोनों प्लेयर ड्रीम इलेवन पे तो है बट इनका जो ऑफिशियल स्क्वाड अनाउंस किया गया था ट्विटर में, जहाँ पे ये दोनों प्लेयर अवेलेबल नहीं थे। सो उस चीज़ को नज़र रखते हुए ये दोनों प्लेयर को आप नहीं ले सकते हो। अगर आपको बहुत ज़्यादा रिस्क लेने की शौक है तो definitely for grand league side pick के हिसाब से ले सकते हो, बट सिंगल के लिए बिल्कुल नहीं। टेलीग्राम पे ज्वाइन करते रहना ताकि हमारे जो भी अपडेट्स है वो आपको मिलते रहे। दोस्तों एक चीज़ मैं बता दूं आपको, टीम पे विकेट कीपर सेक्शन पे आपको किसी भी प्लेयर को पिक कर सकते हो, चाहे इन्हें रखो या ओपोनेंट का कोई भी विकेट कीपर रख लो जो खेलेंगे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे अगर हम बाकी सारे प्लेयर की बात करें ना, तो यहाँ पे रिचमंड, ये जो आप मार्क किया हुआ प्लेयर देख सकते हो, मेरा कैप्टन है ओवेद, हालांकि लास्ट मैच पे बॉलिंग इन्होंने करी नहीं बट फिर भी कैप्टन है। और यहाँ पे गॉडफ्रीड को मैंने वाइस कैप्टन बनाया है। आप चाहो तो वाइस कैप्टन बक्कू बना सकते हो, कॉफ़ी को बना सकते हो, रिचमंड को बना सकते हो। मैं चाहूँगा कि सेम टीम यानी घाना की टीम से ही आपका कैप्टन वाइस कैप्टन हो, क्योंकि ओपोनेंट का थोड़ा सा वीक है। हालांकि लास्ट मैच भी इन्होंने विकेट तो ली है बट घाना के साथ जो लास्ट मैच रहा है उन पे इनका लगभग इस 170 रन की बढ़ाव पे जीती थी, क्योंकि 200 प्लस स्कोर किया था घाना ने पहले बैटिंग करते हुए और इन इनको लगभग 50-60 के अंदर ही कुछ ऑल आउट किया है। और अगर हम करंट टाइम की परफॉर्मेंस भी देखें, गाम्बिया का कुछ खास नहीं है, तो उस वजह से आपको अपना जो टीम है वो कुछ इस तरह से होना चाहिए। आप चाहो तो यहाँ से एक प्लेयर जो कि गम्बिया से एक बॉलर को और कम करके आप एक साइड बॉलर यानी घाना से आप चाहो तो एक साइड बॉलर और पिक कर सकते हो अपनी टीम के लिए, बट फिलहाल के लिए एज ए सेफ टीम ये रहने वाले हैं और कुछ भी चेंजेस होगा टेलीग्राम पे आपको अपडेट कर दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो पे। Thank you.